हेलो लर्नर्स, आपके स्क्रीन पर एक तस्वीर है। यदि आप तस्वीर को ध्यान से देखें तो यह एक पॉन्ड है और इसके नीचे कुछ वाक्य लिखे हैं। तो यदि हम किसी पिक्चर या तस्वीर के बारे में देखकर कुछ बातों को वाक्य के रूप में लिखते हैं तो उसे हम कहते हैं कॉम्पोजिशन। यानी ये अभ्यास है पिक्चर कॉम्पोजिशन का। अब मैं पिक्चर के एक एक बारीकी पर आपका ध्यान आकर्षित करूँगी और पढ़ के सुनाऊँगी कि कैसे पिक्चर में से हमने रीडिंग करके इन सेंटेंसेस को निकाला है और इसी के आधार पर आपको खुद भी प्रयास करना है सेंटेंसेस को कंप्लीट करने का। Number one, this is a picture of a pond. तो पहला सवाल तो ये है बच्चों कि ये तस्वीर कहाँ की है? तो आप देख रहे हैं ये तस्वीर है एक तालाब की। तो तालाब को अंग्रेज़ी में हम कहते हैं पॉन्ड। तो यह पिक्चर है एक पॉन्ड या तालाब की। अब ध्यान से आप देखिए इसके दाएँ कोने में दो औरतें हैं और वो क्या कर रही है? कपड़े धो रही है। तो इस बात को हम इंग्लिश में लिख रहे हैं सेंटेंस टू में। Two women are washing clothes. दो औरतें कपड़े धो रही है। ये दो औरत है बोलकर हमने विमेन कहा, एम ई एन। अब आ जाते हैं उसी के ठीक पास में देखिए दो लड़के हैं और वो क्या कर रहे हैं, वो नहा रहे हैं, है ना। तो इनके बारे में थर्ड सेंटेंस में हमने लिखा है, क्या लिखा है? Two boys are B A T H I N G, इसे हम पढ़ेंगे bathing, bathing in the pond. दो लड़के पॉन्ड या तालाब में नहा रहे हैं। नहा रहे हैं लगातार है, इसीलिए हमने I N G use किया, बेदिंग। अब इन दो लड़कों के बिल्कुल पास देखो एक और बॉय है, क्या कर रहा है ये? हाँ, वो पानी के अंदर कूद रहा है, यानी वो नहाने के लिए तैयार हो रहा है। तो इसके बारे में चौथे सेंटेंस में हम लिख रहे हैं, a boy is jumping into the pond. एक लड़का तालाब के अंदर कूद रहा है नहाने के लिए, है ना। अब इस किनारे पर देखिए तीन बच्चे हैं। क्या आप बता सकते हैं कि ये तीनों क्या कर रहे हैं? बिल्कुल, ये मछली पकड़ रहे हैं। तो इसका इंग्लिश क्या होगा? थ्री चिल्ड्रन are fishing. तीन बच्चे मछली पकड़ रहे हैं। और तालाब में देखो कौन से जानवर हैं, जिसमें से कि दो भैंस हैं। तो छः नंबर में लिखा है टू बफलोज आर बेदिंग, यानी दो भैंस नहा रही हैं। खुद ब खुद देखो उसके पीठ पर एक चिड़िया भी बैठी है और ठीक उसके पास में देखो एक और गाय है। ये गाय को लेकिन कोई आदमी नहला रहा है, वो खुद नहीं नहा रही है। तो उसके बारे में लिखा है सेंटेंस नंबर सेवन में। क्या लिखा है? A man is bathing a cow. हम इसे बाथिंग नहीं पढ़ेंगे। A man is bathing a cow यानी कि एक व्यक्ति गाय को नहला रहा है। अब इन जानवरों के अलावा तालाब में कौन से चिड़िया हैं? गौर से देखो, हम्म, ये सारे डक्स हैं। तो डक्स क्या कर रहे हैं भाई, बतख? नंबर एट सेंटेंस देखो, Ducks are swimming in the pond. बतख तालाब में तैर रहे हैं, स्विमिंग यानी तैर रहे हैं। और भैंस के पास देखो दो व्यक्ति क्या कर रहे हैं, उनके हाथ में कुछ तो है, वो क्या है? जाल है ना, नेट कहते हैं इंग्लिश में। तो नंबर नौ पढ़ते हैं, Two men are fishing with nets. दो व्यक्ति जाल लेकर मछली पकड़ रहे हैं। और कुछ दिख रहा है क्या उसके पास में? मछली पकड़ रहे हैं। और अरे ये देखो, ये जो औरत कपड़े धो रही है, यहाँ कमल के पत्ते पर कौन बैठा है? एक मेढक बैठा है और वो मेढक कूद रहा है। तो इसका अंग्रेजी क्या होगा? अ फ्रॉग is jumping, मेढक कूद रहा है। अब और दो तस्वीरें में देखिए, एक औरत है जो पानी भर के जा रही है, ये देखिए उसके सर पे घड़ा है, तो औरत को हम कहते हैं वुमन और घड़ा को हम कहते हैं पॉट। तो हम क्या पढ़ेंगे इसे नंबर ग्यारह में? A woman is carrying water, एक औरत पानी लेके जा रही है। और नंबर बारह, Some clothes are put to dry on the bank. बच्चों बैंक एक तो होता है जहाँ पैसे निकालने जाते हैं और एक होता है तालाब या नदी का किनारा। तो आप देखिए कि इसके तट पे, किनारे पे कुछ कपड़े सूख रहे हैं, सूखने को हम कहते हैं ड्राई। तो इसका सेंटेंस क्या हो गया? Some clothes are put to dry on the bank. इस प्रकार से जब आप एक पिक्चर में, चित्रों में गौर से सभी चीज़ों को देखते हैं और उनके बारे में लिखते हैं तो वैसे गतिविधि को हम कहते हैं पिक्चर कॉम्पोजिशन। अब इसी के आधार पर आपको अगले एक्टिविटी शीट में छूटे हुए शब्दों को भरना है।